मेरे पास एक क्वेश्चन है। 25 से 26 साल का एक युवा है जो कि एक शादीशुदा लेडीज से प्यार करता है। लेडीज शादीशुदा तो है ही, साथ में दो बच्चों की माँ है, मतलब एक बच्चा तो ऑलरेडी है, दूसरा बच्चा उसके पेट में है। वो उस लड़के को कहती है कि अभी मैं तुम्हें टाइम नहीं दे पाऊंगी क्योंकि मेरी प्रेगनेंसी है, जैसे ही मैं प्रेगनेंसी से फ्री होंगी सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। वो उसे इस तरह से बातें कर करके आगे लाइफ को बढ़ाती जा रही है। वो लड़का परेशान है, उसकी फीलिंग उसके कंट्रोल में नहीं है, वो उससे बातचीत करना चाहता है, उससे मिलना चाहता है, उससे कंट्रोल नहीं हो रहा। वो चाहता है कि ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि अगर आप कंवारे हैं और किसी शादीशुदा महिला से प्यार कर रहे हैं और साथ में वो बच्चों की माँ भी है, तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए और इसका नतीजा क्या होता है। देखो, आपकी एज 25 साल है, आप अपने करियर की तैयारी कर रहे हैं, साथ ही आप इस चीज को लेके परेशान हैं। अब आप इन ख्यालों के साथ ना तो अपनी लाइफ में कुछ कर पा रहे हैं, जो भी आपका करियर है वहां भी आपका ध्यान नहीं जा रहा है, आप अपनी फीलिंग को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, आपसे उसके बिना रहा नहीं जा रहा है, आपको समाधान चाहिए। देखिए, अगर आप इस बात को लेके परेशान है कि वो प्रेगनेंसी में है तो मैं क्या करूं, तो मैं आपको बता दूं कि उसके पास आज आपके लिए टाइम नहीं है क्योंकि वो प्रेगनेंसी में है, लेकिन कल भी उसके पास टाइम नहीं होगा, ये मैं श्योरिटी के साथ कहती हूँ, क्योंकि जो महिला आज प्रेग्नेंट है उसके पास टाइम नहीं है, कल उसका बच्चा जब उसके गोद में आ जाए, जब वो अपने बच्चे में बिजी हो जाएगी। एक माँ ऐसी होती है कि जब उसका बच्चा छोटा होता है ना तो उसकी लाइफ में खुद के लिए टाइम नहीं होता, ना नहाने के लिए, ना खाने के लिए, अपने काम करने के लिए टाइम नहीं होता, तो वो आपके लिए टाइम कहाँ से निकालेगी। मतलब अगर आप इस उम्मीद में बैठे हो कि कल उसकी प्रेगनेंसी पूरी हो जाएगी और वो बच्चे को जब जन्म दे देगी उसके बाद वो सब कुछ सही कर देगी, तो ऐसा नहीं होने वाला है। देखो, वो तो शादीशुदा है और अगर वो आपसे प्यार कर रही होती तो वो प्रेग्नेंट क्यों होती? आपसे पहले से प्यार कर रही थी, बाद में प्रेग्नेंट हुई, इसका मतलब वो अपने पति के साथ रहना चाहती है, इसीलिए उसके वंश को आगे बढ़ा रही है, उसके बच्चे को जन्म दे रही है। आपसे सिर्फ वो इमोशनली कनेक्ट है, अपने आप में खुश रहने के लिए उसे आपसे बात करके अच्छा लगता है, सिर्फ इसलिए वो आपके साथ रिश्ते में है, इसीलिए आपको टाइम भी दे रही है कि इतने दिनों बाद मैं फिर से वैसे ही हो जाऊंगी। मतलब आपको वेट करा रही है ताकि आप कहीं और ना जाओ उसको छोड़ के। अगर आप कहीं और चले जाओगे तो उसकी लाइफ में जो खुशी आपसे मिल रही है शायद वो छिन जाएगी, बाकी उसे आपकी कोई जरूरत नहीं, कोई आवश्यकता नहीं है। अगर वो आपसे वाकई में प्यार कर रही होती तो क्या वो बच्चे को जन्म देती इस सिचुएशन में? शायद नहीं देती। लेकिन उसे आपसे सिर्फ टाइम पास करना है, उसे आपसे सिर्फ वो चीज चाहिए जो उसे अच्छी लगती है, बाकी आपके साथ जिंदगी नहीं गुजारनी है। लेकिन आप सोचो कि आपके करियर का क्या होगा, आपकी जिंदगी का क्या होगा, आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। अगर 2-4 साल के अंदर आप अपने करियर पे कुछ नहीं कर पाए तो आप 30 के हो जाओगे और 30-32 तक इंसान की शादी हो ही जानी चाहिए। तो आप ना तो इधर के रहोगे ना उधर के रहोगे। इस चक्कर में अगर पड़े रहे ना तो आपकी जिंदगी डेफिनेटली बर्बाद होने वाली है, ये चीज आप समझ लो। हमें शादीशुदा लेडी से प्यार तो हो जाता है, हम सोचते हैं कि ठीक है चलो हमारी जिंदगी में कुछ खुशियां आ गई, लेकिन उनका अंत क्या होता है? क्या आपका फ्यूचर है उस लेडी के साथ? क्या वो लेडी अपना सब कुछ छोड़ के आपसे शादी करने के लिए तैयार है? अगर नहीं है तो ये सिर्फ उसका टाइम पास है और जब तक आपसे खुशियां मिल रही है तब तक वो आपकी लाइफ में है। जहां आपसे कोई प्रॉब्लम होने लगी या उसके घर में कोई प्रॉब्लम होने लगी, उसी वक्त वो आपको छोड़ देगी। तो एक चीज समझ लो कि इस रिश्ते में आपका फ्यूचर तो बिल्कुल भी नहीं है। और ऐसे वीडियो मैं कई बार बनाती जा रही हूँ, लेकिन आपके क्वेश्चन आते हैं इसलिए मुझे बार-बार बनाना पड़ता है। आपको सिर्फ इतना समझाना है, देखिए जिस चीज का कोई भविष्य नहीं, कोई फ्यूचर नहीं, जिस चीज में आपका कंट्रोल नहीं और जिस चीज को आप हासिल नहीं कर सकते, जहां पे समाज का डर है, जहां पे उसके पति का डर है, जहां पे आपको और भी चीजों का डर है, वहां पे आप अपना फ्यूचर बना ही नहीं सकते। मतलब अगर आप गलत रास्ते चल रहे हैं तो ये भूल जाइए कि आपका सुनहरा भविष्य होगा। आप अपने भविष्य को बर्बाद कर रहे हैं। ये जो पल भर का मजा होता है ना जिंदगी में, वो आपको पूरी तरह से खोखला बना देता है। आप कहीं के नहीं रहते। आज आपके पास टाइम है अपने करियर को बनाने का, अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने का, तो आज आप ऐसे व्यक्ति के पीछे अपना टाइम बर्बाद कर रहे हैं ऑलरेडी जिसका करियर बन चुका है, जो अपने घर गृहस्थी में सेट हो चुका है, जिसको अभी जिंदगी में कुछ नहीं करना है, सिर्फ इंजॉयमेंट, मस्ती, टाइम पास, इसी से उसकी जिंदगी चलने वाली है। और आपको भी अगर सिर्फ टाइम पास में जिंदगी गुजारनी है तो आपके लिए बेहतर है, लेकिन अगर आप अपने जीवन का कुछ उद्देश्य रखते हैं, कुछ लक्ष्य रखते हैं, अपने जीवन को कहीं लेके जाना चाहते हैं, कोई सार्थक काम करना चाहते हैं, जिंदगी में चाहते हैं कि आपकी एक गृहस्थी हो, आपका घर परिवार हो, आपके भी बच्चे वगैरह हो, आपकी भी जिंदगी सुकून से निकले, तो फिर अगर इस तरह के कामों में आप पड़े रहोगे, किसी शादीशुदा महिला के पीछे पड़े रहोगे, वो भी दो बच्चों की माँ, तो समझ जाओ कि आपका करियर क्या होने वाला है। आज दो चार साल वो आपका साथ दे भी देगी, मुझे नहीं लगता कि इतने दिन भी चलता है। जो ये नाजायज संबंध होते हैं ना, ये इतने साल तक वैसे भी चलते नहीं है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम इनमें आ ही जाती है और रिलेशनशिप टूट जाता है। जब तक आपके साथ ये होगा तब तक आपका करियर पूरी तरह से बर्बाद हो चुका होगा, आपका समय निकल चुका होगा। इस चीज को आप समझो। वो महिला आपके साथ सिर्फ समय बिता रही है, उसे आपके साथ बातें करना अच्छा लगता है। क्या सिर्फ आपको भी फोन पे बातें करके अपनी जिंदगी गुजारनी है? वो तो अपने पति के साथ है, बच्चे पैदा कर रही है, अपनी जिंदगी में मस्त है और साथ में आप भी उसकी जिंदगी में खुशियां भरने के लिए हो। लेकिन क्या आप सिर्फ फोन कॉल पे बात कर करके अपनी जिंदगी ऐसे ही गुजार दोगे? आपको फैमिली नहीं चाहिए, आपको कोई वर्चुअल नहीं चाहिए, सिर्फ रिलेशनशिप आप फोन पे रखोगे। ये चीजें आप समझो। अगर यही सब चाहिए तो ठीक है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि इससे परेशानी हो रही है, आपकी लाइफ कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो रही है, बर्बाद हो रही है, तो मेरा बस इतना ही कहना है कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी ऐसे रिश्ते से बाहर निकल जाओ। हमेशा मैं यही समझाती हूँ, जब जागो तभी सवेरा। आपको नहीं पता कि आपकी जिंदगी अभी तक बर्बाद हो रही थी, लेकिन अगर आपको पता चल रहा है, इन चीजों से आप रिलेट कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो कि आपकी जिंदगी में सिर्फ टाइम पास हो रहा है, आपको इससे कुछ हासिल नहीं होने वाला, आपका इससे कोई फ्यूचर नहीं बनने वाला। एक ना एक दिन इस रिश्ते को खत्म होना ही है। लेकिन जब तक ये रिश्ता खत्म होगा, जब तक आप इस चीज को समझोगे कि ये गलत हो रहा था, तब तक आपकी जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी होगी। तब तक आप कहीं के नहीं रहोगे, कुछ नहीं कर पाओगे। अगर आज आपको ये चीजें समझ में आ गई तो अब भी आपके पास टाइम है, अभी भी संभल जाओ। थोड़ा सा दर्द होगा, थोड़ी सी तकलीफ होगी, लेकिन आगे का आप अपना भविष्य बना सकते हो। अब भी वक्त है आपके पास। इसीलिए बोला जाता है कि जब जागो तभी सवेरा। जब भी आपको समझ में आ जाए कि आप गलत रास्ते पे हो, बिल्कुल उसी पल से सही रास्ता अपना लो। यही इंसान की जिंदगी है। अगर आपने समझ लिया है कि ये गलत हो रहा है और गलती हो रही है, उसको उसी वक्त सुधार लो। अगर नहीं सुधार सकते हो और नहीं चलोगे सही राह में, तो बिल्कुल आपकी जिंदगी में कभी कुछ ग्रोथ नहीं होने वाली, ना तो आपकी जिंदगी में खुशियां रहने वाली और आपकी लाइफ पूरी तरह से बर्बाद हो जाने वाली। इस चीज को लिख के रख लो। अगर आप ऐसे रिश्ते से बाहर नहीं निकले तो आपकी जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद होने वाली है। अब फैसला आपके हाथ में है कि आपको क्या करना है। देखो, जब हमारा समय होता है करियर बनाने का, किसी लक्ष्य को हासिल करने का, उस वक्त अगर हम इन चीजों के पीछे डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, इन चीजों के पीछे अपनी लाइफ में भाग रहे हैं और अपने गोल से अपनी नजरें हटा रहे हैं और कहीं और ध्यान लगा रहे हैं, कहीं और परेशान हो रहे हैं, कहीं और चिंतित पड़े हुए हैं जहां कोई मकसद नहीं, तो वैसे भी आपकी जिंदगी बर्बाद होने वाली है। मेरा काम है सिर्फ आपको सही रास्ता दिखाना। चलना या ना चलना ये आपके हाथ में है। आप स्वयं समझदार हो, आप समझो, जानो। बस इस वीडियो के माध्यम से आप ये समझ सकते हो कि जिस रास्ते आप जा रहे हो वो रास्ता आपके लिए सही नहीं है। आप सही रास्ता अपनाना आपके हाथ में है। अगर कोई भी लड़का जो कि अभी अपने फ्यूचर को बना सकता है, अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकता है, अगर वो शादीशुदा महिला और दो बच्चों की माँ से प्यार करेगा, उसका नतीजा, उसका परिणाम तो उसे भुगतना ही पड़ेगा। उसकी जिंदगी में तबाही के अलावा कुछ नहीं होने वाला। बाकी आपकी मर्जी, आपका जो भी कहना हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
अगर आप इमोशनल इंटेलिजेंट बनना चाहते हैं, रिश्तों को अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं, ई बुक को आप पढ़ सकते हैं। ई बुक को परचेस करने के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या अगर आप यह वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मैसेंजर करके भी लिंक प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप काउंसलिंग चाहते हैं, one to one phone call पे बात करना चाहते हैं, या मुझसे लाइव जुड़ के अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, तो मंडे, वेडनेसडे और सैटरडे शाम 8 बजे फेसबुक पेज पर मैं लाइव आती हूँ। तो स्क्रीन पर फेसबुक आईडी शो हो रही है, आप उसे फॉलो जरूर कर लें। मैसेंजर करके call book कर सकते हैं और फेसबुक में लाइव जुड़कर भी अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। चलिए, आप लोगों की माइंड की कसरत के लिए स्क्रीन पर एक सवाल है। सही जवाब देने वालों के नाम मैं हर संडे सुबह 8 बजे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर लाइव अनाउंस करती हूँ, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। और विनर को मेरी तरफ से गिफ्ट भी दिया जाता है। कॉन्टेस्ट में भाग लेना ना भूलें।
अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की लाइफ में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। फेसबुक पर है तो फॉलो जरूर करें और स्टार देके सपोर्ट करें। धन्यवाद।